Hello and welcome to this lecture. आज के इस लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं चैप्टर नंबर सेवन, जिसका नाम है लूपिंग विथ पैटर्न्स। ठीक है, सी लैंग्वेज में हम लूपिंग देख चुके हैं, जिसको हम तीन तरह से कर सकते थे, while loop, do while loop और फॉर लूप। लेकिन अब जो टॉपिक है वो है नेस्टेड फॉर लूप। नेस्टेड हम ऑलरेडी देख चुके थे इफ एल्स के अंदर, राइट। एक इफ एल्स का स्ट्रक्चर हम बनाते थे और उसके अंदर मे भी दूसरा या फिर दूसरे के अंदर एक और तीसरा नेस्टेड इफ एल्स आ सकता था। ठीक वही कंसेप्ट है हमारे पास लूप के अंदर। हम जो अपनी फॉर लूप बनाते हैं ना, वहाँ पर आपको बनाना है नेस्टेड फॉर लूप, यानी कि एक फॉर लूप के अंदर दूसरी, दूसरे के अंदर मे भी तीसरी भी आ सकती है। इस तरह का स्ट्रक्चर उसको बोला जाता है नेस्टेड फॉर लूप। ठीक है, इस तरह का स्ट्रक्चर बनाने की नीड हमें क्यों पड़ती है? सिंपल कोई पैटर्न बनाने के लिए। और पैटर्न से मेरा मतलब क्या है, ठीक है, चलिए वो हम समझते हैं डेव सी प्लस प्लस के अंदर। यहाँ पर एक नई फाइल है हमारे पास हेलो डॉट सी, और यहाँ पर मल्टी लाइन कमेंट के अंदर सबसे पहले तो मैं लूप्स के टैब लिख देता हूँ जो कि हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, नेस्टेड फॉर लूप ये आप तीन तरीके से बना सकते हो। सबसे पहला होता है आपका simple nested loop, second with spacing nested loop, and third custom nested loop. ठीक है, तो नेस्टेड फॉर लूप आप तीन तरह से बना सकते हो। हम वन बाय वन सभी टॉपिक्स डिटेल के अंदर स्टडी करने वाले हैं। आज के सेशन में हम देखने वाले हैं सिंपल नेस्टेड फॉर लूप। ठीक है, तो सबसे पहले तो ये तीन टाइप्स आप नोट डाउन कर लो। चलिए, सिंपल नेस्टेड लूप की मदद से या फिर विद स्पेसिंग की मदद से या फिर कस्टम की मदद से आप कोई भी तरह की पैटर्न बना सकते हो। तो आप बोलोगे कि सर ये पैटर्न एग्जैक्टली है क्या? पैटर्न यानी कि कोई डिज़ाइन हो सकती है। देखिए, मैं यहाँ पर कोई एक डमी डिज़ाइन बना रहा हूँ। ठीक है, इस तरह से फाइव वन लिखे, उसके बाद मैंने फाइव टाइम्स टू लिखे, उसी तरह five times three, five times four और लास्ट में फाइव टाइम्स फाइव इटसेल्फ। ठीक है, तो इस तरह का कोई मैंने स्क्वायर स्ट्रक्चर बनाया, देखिए एक से लेकर पाँच तक। तो ये जो स्ट्रक्चर बनाया है ना, ये जो डिज़ाइन है ना, उसी को बोलते हैं पैटर्न। ये पैटर्न हमें प्रोग्रामेटिकली बनानी है। अब नो डाउट आप कहोगे कि सर ये हम प्रिंटफ की मदद से भी तो बना सकते हैं लाइन बाय लाइन। ठीक है, पांच प्रिंटफ लिख दिए, खत्म बात। तो इस तरह से तो आप कर ही सकोगे, लेकिन अब आपको सी लैंग्वेज में किसकी मदद से बनाना है? नेस्टेड फॉर लूप की मदद से बनाना है। फॉर के अंदर एक और फॉर लूप आप अप्लाई करोगे और वहां पर कुछ ऐसा लॉजिक आप लगाओगे कि प्रोग्राम को रन करने से आपको इस तरह का आउटपुट मिल जाएगा। ठीक है, तो इस तरह की कोई भी पैटर्न होगी वो आपको ड्रॉ करनी है सी लैंग्वेज की मदद से। वहां पर आप यूज करोगे नेस्टेड फॉर लूप। तो चलिए समझते हैं पहले तो ये डिज़ाइन को क्या कहना चाहती है वो। इस डिज़ाइन को थोड़ा एनालिसिस कीजिए आप, तो आपको दिखेगा रो एंड कॉलम का स्ट्रक्चर।
ठीक है, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है ना, वन वाली है, टू वाली है, थ्री वाली है, ये सभी हॉरिजॉन्टल लाइन को क्या बोलोगे आप, रो बोलोगे। माइट भी आप माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के साथ फेमिलियर होगे तो आपको मालूम होगा रो एंड कॉलम क्या होता है वो। ठीक है, जो हॉरिजॉन्टल लाइंस होती है उसी को हम क्या बोलते हैं, रो बोलते हैं। और ये जो वर्टिकल लाइन है ना, ये जो first, second, third, four and five, पूरी वर्टिकल लाइन उसको बोला जाता है एक कॉलम। ठीक है, तो लूप के अंदर आपको दो चीज़ें ध्यान में रखनी है, रो एंड कॉलम। रो यानी कि हॉरिजॉन्टल लाइन आपकी है, ठीक है, फिर चाहे ये वन वाली भी हो सकती है, फोर वाली भी हो सकती है, कोई भी आप हॉरिजॉन्टल लाइन उठा लो पूरी पैटर्न में से, उन सभी को बोलते हैं रो। और सेम वर्टिकल लाइन आप कोई भी उठा लो, फिर चाहे ये फर्स्ट उठा लो, ये बीच वाली या फिर ये लास्ट वाली, ठीक है, तो सभी को क्या बोलते हैं, कॉलम। वर्टिकल लाइंस कॉलम कही जाती है, हॉरिजॉन्टल लाइंस रो। ठीक है, तो अब हमारे पास रो एंड कॉलम से बना हुआ एक स्ट्रक्चर है, एक पैटर्न है, जो कि हमें सोल्व करना है, बनाना है सी लैंग्वेज की मदद से। ठीक है, तो इन फ्यूचर आज से लेकर कभी तक आपको कभी भी इस टाइप की कोई पैटर्न दिखाई दे, मैं ये नहीं कह रहा कि सेम टू सेम यही पैटर्न आएगी, through out your development life आपको इस तरह की कई सारी अलग अलग टाइप की पैटर्न्स देखने को मिलेगी। ठीक है, जिसके अंदर किसी ना किसी तरह से रो एंड कॉलम जुड़े हुए होंगे। तो रो एंड कॉलम से बनी हुई कोई भी पैटर्न हो वो आप बना सकते हो सी लैंग्वेज में नेस्टेड फॉर लूप की मदद से। ठीक है, फिर चाहे आप किसी भी टाइप से बनाओ। सबसे पहले सपोज हमारे पास इस तरह की कोई पैटर्न अवेलेबल है, इसको मुझे ड्रॉ करना है सी लैंग्वेज में, तो मैं यहाँ पर ड्रॉ कर सकूंगा सिंपल नेस्टेड लूप की मदद से। ठीक है, फिलहाल आज के सेशन में हम सिर्फ और सिर्फ सिंपल नेस्टेड लूप ही देखने वाले हैं, तो उसके रिगार्डिंग ही मैं यहाँ पर कोई भी पैटर्न बनाऊंगा। चलिए, मेरे पास ये सबसे पहले डिजाइन है। अब मैं स्टार्ट कहाँ से करूँगा, देखिए सबसे पहले हमें नेस्टेड फॉर लूप का स्ट्रक्चर बनाना है। नेस्टेड फॉर लूप यानी कि एक जो हमारी सिंपल फॉर लूप होती थी ना, उसके अंदर एक और दूसरी फॉर लूप। ठीक है, सिंपल इस स्ट्रक्चर को बोलता है नेस्टेड फॉर लूप। एक फॉर लूप उसके अंदर दूसरी for loop, same to same आपको दिख रहा होगा नेस्टेड इफ एल्स की तरह, जो कि हम प्रीवियस सेशंस के अंदर देख चुके थे, राइट। तो अब देखिए, ये जो बाहर वाली फॉर लूप है ना, उसको बोला जाता है आउटर फॉर लूप। क्या बोला जाता है इसको, मैं यहाँ पर कमेंट में लिख रहा हूँ, ये बाहर वाली लूप को बोला जाता है आउटर फॉर लूप, और ये जो अंदर वाली लूप है उसको बोला जाता है इनर फॉर लूप। ठीक है, ओके, सबसे पहले हमने नेम डिफाइन कर दिए, आउटर लूप है एक हमारे पास और एक इनर लूप है। तो आउटर लूप और इनर लूप से बना हुआ स्ट्रक्चर इसको बोलता है नेस्टेड फॉर लूप। ठीक है, इसमें आप क्या ऐसी कोडिंग करोगे कि जिसका आउटपुट आपका इस तरह का आ जाए, ठीक है, वो हमें समझना है। चलिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, ये जो हमारी आउटर लूप होती है वो ऑलवेज एंड ऑलवेज रो के लिए घुमाई जाती है। ठीक है, रो यानी कि हमारी ये हॉरिजॉन्टल लाइंस। तो मैं यहाँ पर नोट डाउन कर लेता हूँ, आउटर लूप सिर्फ और सिर्फ घुमाई जाती है रो के लिए, inner loop always and always column के लिए ही घूमती है। ठीक है, इतना आपको याद रखना है।
बाहर वाली फॉर लूप हमेशा रो के लिए घूमेगी, यानी कि हॉरिजॉन्टल लाइंस के लिए। फॉर लूप हमेशा कॉलम के लिए घूमेगी, यानी कि इनर वाली जो फॉर लूप है वो कॉलम यानी कि वर्टिकल लाइंस। ओके, चलिए अब यहाँ पर हमें ब्रैकेट्स के अंदर मालूम है कोई वेरिएबल देना होगा, राइट। तो मैं दो वेरिएबल बनाऊंगा, ध्यान दीजिएगा, इंटीजर आई और जे, ठीक है। आई मैंने असाइन किया है आउटर फॉर लूप के लिए यानी कि रो के लिए, और जे जो है वो मैंने असाइन किया है कॉलम के लिए। आप वेरिएबल्स का नाम कुछ भी लिख सकते हो, एक्स वाई या फिर ए बी या फिर पी या क्यू, ठीक है, कुछ भी लिख सकते हो। लेकिन जब कभी भी आप लूप का यूज़ करोगे तो प्रोग्रामिंग कम्युनिटी का कन्वेंशन क्या है, ऑलवेज वेरिएबल को आई से स्टार्ट करो, then after J, then after K, इस तरह से। यह कोई स्ट्रिक्ट रूल नहीं है, आप चाहो तो अपने कस्टम वेरिएबल का नाम भी दे सकते हो। ओके, अब ये जो हमारी आउटर लूप है, ठीक है, वो हमें किसके लिए घुमानी है, रो के लिए। रो के लिए हमने चूज किया आई वेरिएबल, ठीक है, तो मैं यहाँ पर आई से स्टार्ट करूंगा। ओके, अब इनिशियलाइजेशन कहाँ से करूंगा, फॉर लूप के अंदर हमें मालूम है इनिशियलाइजेशन करना होगा, राइट। फिर आफ्टर हमें क्या लगानी होगी, कोई कंडीशन लगानी होगी, एंड देन आफ्टर हमें लगाना होगा इंक्रीमेंट या फिर डिक्रीमेंट। ओके, तो हमें इन तीनों पार्ट को फिलअप करना है। तो चलिए सबसे पहले हम इनिशियलाइज कहाँ से करेंगे वो देखना है। तो हमारी पैटर्न को थोड़ा सा एनालिसिस करेंगे। बाहर वाली फॉर लूप रो के लिए घूमती है, राइट। तो पहले तो आपको देखना है कितनी रो अवेलेबल है मेरी डिजाइन के अंदर। ये देखिए, ये first, second, third, fourth and fifth, ठीक है, टोटल फाइव हॉरिजॉन्टल लाइन है मेरे पास, यानी कि टोटल फाइव रो अवेलेबल है। तो मैं यहाँ पर एक काम कर देता हूँ, एक से स्टार्ट करूंगा और पाँच तक ले जाऊंगा, ठीक है, आई प्लस प्लस। सिंपल मैंने क्या किया, एक से इनिशियलाइज किया, पाँच तक ले गया और इंक्रीमेंट किया, सिंपल, ठीक है। क्यों मैंने ये पांच बार घुमाई, क्योंकि हमारे रो पांच बार है इसलिए। कंप्लीट। चलिए ये खत्म हो गया रो वाला पार्ट। अब देखते हैं इनर फॉर लूप यानी कि कॉलम वाला part. Inner for loop column के लिए हमने कौन सा वेरिएबल चूज किया है, जे। तो यहाँ पर हमें जे के लिए तीन पार्ट लिखने होंगे, ठीक है, इनिशियलाइजेशन, कंडीशन एंड इंक्रीमेंट या फिर डिक्रीमेंट। चलिए इनिशियलाइज कहाँ से करेंगे, तो कॉलम को एनालिसिस कीजिए अब आपको, ठीक है। ये आपके पास देखिए, ये आपकी फर्स्ट वर्टिकल लाइन, ये आपकी सेकंड वर्टिकल लाइन और उस तरह से आपकी पांचवी वर्टिकल लाइन। तो टोटल आपके पास पांच कॉलम्स अवेलेबल है। कितनी कॉलम्स अवेलेबल है, पांच कॉलम्स। तो सेम जैसा कि हमने आई के साथ किया था रो के लिए, पांच बार घुमाया था, राइट। तो इनर लूप को भी आपको कितनी बार घुमाना होगा, पांच बार, क्योंकि आपके पास पांच कॉलम्स अवेलेबल है इसलिए। तो मैं यहाँ पर सेम क्या करूंगा, एक्स से स्टार्ट करूंगा, पांच तक घुमाऊंगा और जे को कर दूंगा इंक्रीमेंट। ओके, चलिए रो वाला पार्ट हमारा फिनिश हो गया, कॉलम वाला पार्ट फिनिश हो गया। अब बारी आती है यहाँ पर हम प्रिंट क्या कराएंगे वो। चलिए प्रिंट एफ लिखते हैं, ओके, अब हमारे पास दो वेरिएबल है, राइट, आई भी है और जे भी है। तो क्या मैं यहाँ पर आई को प्रिंट कराऊँ या जे को प्रिंट कराऊँ, वो अब दिक्कत आती है, राइट। चलिए सबसे पहले मैं देख लेता हूँ आई को प्रिंट कराता हूँ। ओके, सेव करूँगा फाइल को एंड देन आफ्टर मैं करूँगा रन। तो अब देखिए आपका आउटपुट क्या आ गया, वन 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 वन, ठीक है, यानी कि ये जो पहला वाला है वो आ गया। उसके बाद आपकी दूसरे वाले लाइन पाँच बार टू, ठीक है, देखिए आउटपुट के अंदर आपका पाँच बार टू भी आ चुका है। देन आफ्टर थर्ड वाली लाइन आनी, आनी चाहिए, वो भी आ गई है। देन आफ्टर फोर्थ और फिफ्थ वाली लाइन, तो वो भी कंप्लीट सक्सेस आ चुकी है। लेकिन एक ही लाइन के अंदर मिली ना हमें हॉरिजॉन्टल। हमें तो क्या चाहिए था, हमें तो इस तरह की पैटर्न बनानी है। फर्स्ट लाइन में सिर्फ पाँचों के पाँच एक ही होने चाहिए, सेकेंड लाइन में पाँचों के पाँच दो ही होने चाहिए, ठीक है, इस तरह से। चलिए तो अब मैं इस आउटपुट को करूंगा क्लोज। तो आप कहोगे कि सर आप यहाँ पर स्लैश एन लगा दो तो ऑटोमेटिक नीचे आ जाएगा। चलिए सेव करेंगे, रन करेंगे, तो देखिए सभी नीचे आ गया, ठीक है। अब हमारा पूरा डिज़ाइन वर्टिकल ऑर्डर के अंदर आ गया। तो हमें यह भी नहीं चाहिए था, हमें तो कंपलसरी यही वाली डिज़ाइन चाहिए आउटपुट के अंदर। तो देखिए क्या करेंगे, यहाँ से स्लैश एन मिटा दूंगा। अगेन मैं आपको बता दूं इसका आउटपुट क्या आएगा, जो कि प्रीवियसली आया था सब कुछ हॉरिजॉन्टल के अंदर, ठीक है। अब देखिए आउटपुट को डिसाइड करना है आपको कहाँ से आपको ब्रेक लगाना है, नीचे की लाइन के अंदर जाना है। ये देखिए अगर पांच बार वन प्रिंट हो जाते हैं आपके, ठीक है, यानी कि ये जो इनर फॉर लूप पूरी पांच बार घूम जाती है, उसके बाद दूसरा शुरू होता है, दो आपके प्रिंट हो रहे हैं पांच बार, यानी कि दूसरी बार अगेन ये लूप चल रही है, ठीक है। तो आपको सिंपल क्या करना है, अगर एक बार ये लूप फिनिश हो गई पांच बार घूमने के लिए, राइट, इनर लूप आपने कितनी बार घुमाई थी, पांच बार, तो ये फॉर लूप पांच बार घूम गई है। घूमने के बाद आपको फॉर लूप से बाहर निकलना है और यहाँ पर आपको दे देना है स्लैश एन। स्लैश एन किस लिए, न्यू लाइन के अंदर जाने के लिए, राइट। तो अब मैं यहाँ पर करूंगा सेव। चलिए पुराने आउटपुट को करेंगे क्लोज और यहाँ पर अगेन करेंगे कंपाइल एंड रन। तो अब आपको नया आउटपुट दिखेगा, ये देखिए, और एग्जैक्ट जो भी हम लाना चाहते थे आउटपुट के अंदर वही आ चुका है। देखिए सेम हमारी पैटर्न आ चुकी है, ठीक है। तो इस तरह से आपको यूज करना था सिंपल नेस्टेड फॉर लूप का। ये मैंने आउटपुट आपको बता दिया, लेकिन किस तरह से आया वो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा, ठीक है। चलिए सबसे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये थी आपका आउटपुट, ठीक है। किस वाली पैटर्न का आउटपुट था वो पैटर्न भी आप नोट डाउन कर लो। अगर आपको ये वाली पैटर्न बनानी है तो इस पैटर्न का आउटपुट क्या आएगा, इस तरह का कोड आएगा, ओके। चलिए अब इसको step by step line by line समझते हैं। चलिए सबसे पहले तो दो वेरिएबल बनाए हैं, ओके। उसके बाद इस फॉर लूप को स्कैन करेगा हमारा प्रोग्राम। आई की इनिशियल वैल्यू कितनी हो गई, वन हो गई, ओके। अब इस लाइन को स्कैन करेगा कंडीशन को। तो अब हमारी यहाँ पर कंडीशन कितनी हो गई, देखिए मैं यहाँ पर कमेंट के अंदर लिख रहा हूँ आई लेस और इक्वल टू फाइव था ना, राइट। तो आई की इनिशियल वैल्यू कहाँ कितनी है, वन है।
तो सबसे पहले यहाँ पर आ गया वन। अब देखिए ये कंडीशन क्या हो रही है, ट्रू हो रही है। तो हमें मालूम है फॉर लूप के अंदर अगर कंडीशन ट्रू हो रही है तो आप जाओगे फॉर लूप के अंदर यहाँ पर। अब जैसे ही इस फॉर लूप के अंदर आए आपको एक और फॉर लूप देखने को मिली, ठीक है, लेकिन अब किसके लिए है, जे के लिए। चलिए जे की इनिशियल वैल्यू असाइन हो गई वन, फिर उसकी भी एक और कंडीशन आई, तो इसकी कंडीशन मैं यहाँ पर लिख देता हूँ J less और इक्वल टू फाइव। ओके, अब जे की वैल्यू कितनी है देखिए, इनिशियली वन है, राइट, तो कंडीशन में हमने पुटअप किया वन। ओके, अब ये कंडीशन देखिए यहाँ पर क्या हो रही है, ट्रू हो रही है। तो रूल के मुताबिक फोर की कंडीशन ट्रू हो रही है तो हम जाएंगे फॉर लूप के अंदर। ओके, फॉर लूप के अंदर आ गए हम। यहाँ पर आपने प्रिंट एफ कराया है परसेंटेज डी, क्या प्रिंट एफ कराया है, आई। ओके, तो अब यहाँ पर प्रिंट एफ क्या होगा देखिए, आई प्रिंट एफ कराया है तो आई की लेटेस्ट वैल्यू क्या है, यहाँ पर देखिए वन है ना, राइट, आई की लेटेस्ट वैल्यू क्या है वन, तो आपने वो तो प्रिंट एफ करा दिया, तो अब यहाँ पर प्रिंट एफ क्या हो गया, वन हो गया, राइट। ओके, अब इस फॉर लूप का एंडिंग कर्ली ब्रैकेट आया, तो हमें मालूम है जैसे ही फॉर लूप का एंडिंग कर्ली ब्रैकेट आता है वो अगेन ऊपर जंप करेगा इंक्रीमेंट पार्ट की तरफ। अब जे प्लस प्लस हो चुका है, यानी कि जे की लेटेस्ट वैल्यू अब कितनी हो चुकी है, टू हो चुकी है। और फिर वो कंडीशन अगेन चेक करेगा, तो अब जे की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ गई, टू आ गई, राइट। सिंपल फॉर लूप का वर्किंग है, नया कुछ भी नहीं है। चलिए अब ये कंडीशन यहाँ पर क्या हो गई, फिर से ट्रू हो गई। ओके, जैसे ही ट्रू हुई अगेन हम फॉर लूप के अंदर आ गए, अगेन आपका प्रिंट एफ चलेगा आई के लिए, लेकिन अब आई की वैल्यू कितनी है, वन ही है। देखिए आई इंक्रीमेंट नहीं हुआ है, यहाँ पर जे इंक्रीमेंट हुआ है, तो जे की वैल्यू दो रहेगी, ठीक है। यहाँ पर कंफ्यूज मत होएगा, आई तो हर बार आपका कितना रहेगा, वन ही रहेगा। तो जब अगेन ये दोबारा प्रिंट एफ चलेगा तो दोबारा आप आई की वैल्यू प्रिंट करोगे वन, ठीक है। चलिए ये कर्ली ब्रैकेट आया, अगेन आपका इंक्रीमेंट हुआ जे प्लस प्लस, कंडीशन के अंदर गया, लेकिन अब जे की वैल्यू इंक्रीमेंट होकर कितनी बन चुकी है, थ्री आ चुकी है, ठीक है। अगेन कंडीशन चेक होगी, हाँ अगेन कंडीशन ट्रू हो रही है, तो फिर से आप जाओगे फॉर लूप के अंदर, अगेन आपका प्रिंट होगा आई। अब आई की लेटेस्ट वैल्यू कितनी है, ओनली वन ही है, ठीक है। आई इंक्रीमेंट नहीं हुआ है, वो तो सेम ही सेम रहेगा। चलिए अगेन आपका आया कर्ली ब्रैकेट, फिर से ऊपर गए, इंक्रीमेंट हुआ, जे की वैल्यू अब यहाँ पर इंक्रीमेंट हो गई फोर, पहले थी तीन तो अब ऑब्वियसली हो गई फोर। ओके, कंडीशन ये हो गई ट्रू हमारी, ठीक है। तो अगेन आप जाओगे फॉर लूप के अंदर, फिर से आपका चलेगा आई वाला प्रिंट एफ, फिर से आई की वैल्यू प्रिंट होगी वन। ओके, कर्ली ब्रैकेट आया, अगेन आपका इंक्रीमेंट हुआ जे प्लस प्लस, तो अब यहाँ पर जे की वैल्यू कितनी आ चुकी है, फाइव आ चुकी है, ठीक है। तो अब ये कंडीशन देखिए यहाँ पर क्या हो गई, ट्रू हो गई, राइट, बीच में इक्वल टू भी है इसलिए। तो अगेन आप जाओगे प्रिंट के अंदर, आपकी आई की वैल्यू प्रिंट हो गई, तो वो तो वन ही थी। ओके, फिर आपका आया एंडिंग कर्ली ब्रैकेट, फिर से जे प्लस प्लस हुआ, यहाँ पर कंडीशन चेक की, जे प्लस प्लस इस बार कितना होगा, सिक्स होगा। ओके, अब आपकी कंडीशन देखिए फॉल्स हो गई, राइट। जैसे ही आपकी कंडीशन फॉल्स होगी, हम सभी को मालूम है आप फॉर लूप से बाहर निकलोगे, यानी कि अब आप फॉर लूप से यहाँ पर नीचे आगे बाहर, जैसे ही बाहर आए आपको क्या मिला, स्लैश एन, ठीक है। तो अब आपकी कर्सर जो यहाँ पर ब्लिंक हो रही थी वो अब क्या पर आ जाएगी, नीचे आ जाएगी यहाँ पर।
ठीक है, चलिए मैं यहाँ पर एक और कंडीशन लिख देता हूँ कमेंट, और यहाँ पर आपकी कर्सर आ गई। इतना प्रिंट हो जाने के बाद आपको मिला स्लैश एन, तो आपकी कर्सर जो यहाँ पर थी ना वो आ गई नीचे वाले पार्ट के अंदर। ठीक है, ओके, ये लाइन चली गई। अब बारी आती है ये एंड की। ठीक है, ये एंडिंग कर्ली ब्रैकेट किस फॉर लूप का है, इस वाली फॉर लूप का, जो हमारी आउटर लूप थी ना उसका है। तो उसका अगर आपको एंडिंग कर्ली ब्रैकेट मिलता है तो अगेन आप जाओगे उसके इंक्रीमेंट पार्ट के अंदर आई प्लस प्लस। ठीक है, तो अब जाकर आपकी आई प्लस प्लस वैल्यू हो है टू। ठीक है, जैसे आई प्लस प्लस किया आपकी आई की वैल्यू बढ़ चुकी है, कंडीशन चेक हो गई, क्या टू लेस और इक्वल टू फाइव है, हाँ है। तो आप अगेन जाओगे इस फॉर लूप के अंदर। ठीक है, ये हमारी कंडीशन ट्रू हुई, तो आप फॉर लूप के अंदर गए। जैसे ही फॉर लूप के अंदर आए आपको एक और फॉर लूप देखने को मिली, अगेन जे की वैल्यू रीसेट हो गई, कितनी, वन। ठीक है, तो अब आपकी कंडीशन क्या होगी, वन लेस और इक्वल टू फाइव। तो फिर से आपका क्या आ गया, वन लेस और इक्वल टू फाइव आ गया। अब यहाँ पर देखिए कंडीशन क्या हो गई आपकी, ट्रू हो गई। जैसे ही कंडीशन ट्रू हुई आप अगेन जाओगे फॉर लूप के अंदर। ठीक है, आपका प्रिंट हो गया आई, लेकिन अब आई की लेटेस्ट वैल्यू कितनी है देखिए यहाँ पर ऊपर दो थी ना, राइट। तो अब आई की वैल्यू प्रिंट होगी कितनी, दो। ओके, फिर आया उसका एंडिंग कर्ली ब्रैकेट, अगेन यहाँ से जंप किया प्रोग्राम ने जे प्लस प्लस, तो जे की इनिशियल वैल्यू कितनी थी देखिए यहाँ पर वन थी, तो अब कितनी हो चुकी है प्लस प्लस होने के बाद दो हो चुकी, राइट। तो अब ये कंडीशन चेक होगी, क्या टू लेस और इक्वल टू फाइव है, हाँ ये कंडीशन ट्रू है। तो आप गए अगेन फॉर लूप के अंदर, फिर से आपका प्रिंट एफ चला आई के लिए, तो आई की वैल्यू कितनी थी, टू ही थी ना लेटेस्ट, राइट। तो फिर से वो प्रिंट होगी टू। ओके, फिर से आप आए एंड पार्ट की तरफ, फिर से आपका जे प्लस प्लस हुआ, तो अब जे की वैल्यू बढ़कर होगी तीन। ठीक है, अगेन ये कंडीशन चेक होगी, क्या थ्री लेस और इक्वल टू फाइव है, हाँ है। तो अगेन आप गए फॉर लूप के अंदर, आई प्रिंट हुआ, आई की वैल्यू तो फिक्स ही है फिलहाल टू। ठीक है, तो इस तरह से टू प्रिंट हो गया। तो ये प्रोसेस अगेन एंड अगेन चलती रहेगी, कितनी बार, पांच बार, फिक्स ही है। ये इनर लूप हमेशा पांच बार ही घूमने वाली है। ठीक है, क्योंकि आपने यहाँ पर बोल दिया है एक्स से लेकर पाँच तक तुम्हें घूमना है, तो इसलिए अगेन ये प्रोसेस सेम होगी। ठीक है, जैसे ही आपके पांच बार दो प्रिंट हो जाते हैं उसके बाद ये आपकी फॉर लूप बाहर आओगे, प्रिंट एफ स्लैश एन आ गया, तो आप अगेन आपकी कर्सर यहाँ से यहाँ नीचे आ जाएगी। ठीक है, तो इस तरह से टोटल पांच बार आपकी फॉर लूप घूमेगी या नेस्टेड फॉर लूप। तो इस तरह आपका इस तरह का आउटपुट बनता है। ठीक है, इस वाली पैटर्न आपकी क्रिएट होती है जैसा कि हमने यहाँ पर कोड किया। तो जैसे मैंने आपको यहाँ पर समझाया ना स्टेप बाय स्टेप, वैसा ही आपको अपने नोटबुक के अंदर सबसे पहले प्रैक्टिस करनी है। डायरेक्टली कभी भी आपको प्रोग्राम नहीं करना है नेस्टेड फॉर लूप के लिए। फिर कोई भी प्रोग्राम हो वो आप डायरेक्टली कर सकते हो, बट ये वाला जो हमारा चैप्टर है नेस्टेड फॉर लूप वाला, उसको आपको कंपलसरी सबसे पहले बनाना है अपनी नोटबुक के अंदर। ठीक है, डायरेक्टली अगर आप करने जाओगे आपके एडिटर के अंदर, डेव सी प्लस प्लस के अंदर, तो आपकी फर्स्ट टाइम में कभी भी लूप क्रिएट नहीं होगी सक्सेसफुल।
ठीक है, तो एक खास आप नोट डाउन कीजिएगा, सबसे पहले ये सभी स्टेप्स आपको कहाँ पर करने हैं, आपके नोट के अंदर करने हैं। पहली बार लूप घूमेगी तब आई की वैल्यू कितनी होगी वो यहाँ पर साइड में नोट डाउन करते जाइए, जैसा कि मैंने अभी अभी कमेंट के अंदर किया था वैसे। इनर फॉर लूप फर्स्ट बार घूमेगी तो इनिशियल वैल्यू क्या होगी, क्या कंडीशन बनेगी, क्या हो रहा है स्टेप बाय स्टेप, वो आप साइड में नोट डाउन करते जाइए ताकि आप इजीली समझ सको ये हो क्या रहा है। ठीक है, एक बार अगर आपने नोटबुक के अंदर सक्सेसफुल कर लिया ये प्रोग्राम कंप्लीट, ठीक है, उसकी वैल्यू आपके नोटबुक के अंदर आ गई, ये पैटर्न अगर बन रही है, साइड में आप वन बाय वन आउटपुट भी लिखते जाओ न्यू पेज के अंदर कि अगर फर्स्ट टाइम ये प्रिंट ऐप चलेगा तो आउटपुट क्या आएगा। ठीक है, मैं यहाँ पर कैसे लिख रहा था कमेंट के अंदर, वैसा ही आपको नोटबुक के अंदर करना है और कुछ नहीं है। अगर नोटबुक के अंदर आपकी कंप्लीट लूप बन जाती है, जो भी आपको बनाना चाहते हो वो आपकी लूप बन जाती है, ठीक है, तो फिर आप वो प्रोग्राम अगेन करो दोबारा, लेकिन अब पीसी के अंदर, अब आपके सी प्लस प्लस एडिटर के अंदर बनाने आओ। कंप्लीट इतनी प्रोसेस करनी है तब जाकर आपको लूप दिमाग के अंदर घुसेगा, अदरवाइज आप कभी भी लूप को मास्टर नहीं कर सकोगे, नेस्टेड फॉर लूप को। ओके, तो चले ये था हमारा स्टेप बाय स्टेप वर्किंग कि किस तरह से नेस्टेड फॉर लूप एग्जैक्टली काम करती है। डन, ओके चलिए एक और लूप मैं आपको बताता हूँ। फॉर एग्जाम्पल अब मेरे पास कुछ इस तरह की लूप है, ठीक है, ये देखिए सेम टू सेम पांच रोज है और पांच हमारे पास कॉलम्स है, लेकिन थोड़ा सा आउटपुट अलग है देखिए। ठीक है, सबसे पहले आप क्या करो, अपने आप इसको बनाने की ट्राई करो। फिलहाल ये जो आप लेक्चर देख रहे हो उसको पॉज करो आप, ठीक है, और आप अपने हिसाब से इसका स्ट्रक्चर बनाने की ट्राई करो नोटबुक के अंदर। देखो वन बाय वन लूप को घुमाकर क्या आउटपुट इसी तरह से आ रहा है आपका। अगर आ गया तो वेल एंड गुड, मतलब कि आपको लूप का थोड़ा सा कंसेप्ट आ रहा है, ठीक है, दिमाग में घुस चुका है। अदरवाइज मैं आपको इसका सॉल्यूशन अभी बता रहा हूँ, वो आप देखिए। सबसे पहले तो हमें क्या करना था, एनालिसिस करना था कि रो कितनी है। रो आप देख सकते हो हॉरिजॉन्टल लाइन कितनी है हमारी इस लूप के अंदर, पाँच है, राइट। तो ये जो हमारी आउटर लूप थी वो हम कितनी बार घुमाएंगे, ऑब्वियसली पांच ही बार घुमाने वाले हैं। डन, ओके। अब आप देखिए हमारी वर्टिकल लाइंस कितनी है, तो वो भी पांच ही है ना, ठीक है। पूरे पैटर्न्स के अंदर टोटल वर्टिकल्स कॉलम्स कितनी है, पांच है। तो ऑब्वियसली इनर लूप भी हम कितनी बार घुमाएंगे, पांच ही बार घुमाएंगे। तो ये तो मतलब सेम ही आ गया ना हमारा कोड, जस्ट वन आपको चेंज करना है। यहाँ पर हम आई प्रिंट करते थे ना, अब आपको प्रिंट करना है जे, क्योंकि अगर आप आई ही रहने दोगे तो आपका आउटपुट क्या आएगा। देखिए मैं फिर से यहाँ पर कंपाइल एंड रन कराऊंगा, तो अब आपका आउटपुट तो पुराना ही लूप आया, ठीक है, आपको तो इस तरह का आउटपुट चाहिए। तो इस तरह से आपको चेक करना है लाइन बाय लाइन कि अगर मैं यहाँ पर आई पुटअप करूँगा तो क्या आएगा, अगर मैं यहाँ पर जे पुटअप करूँगा तो क्या आएगा। देखिए अब मैं यहाँ पर जे पुटअप कर रहा हूँ, फाइल को करूँगा कंपाइल एंड रन, तो अब आप आउटपुट के अंदर देख सकते हो हमारा आउटपुट आ चुका है। देखिए कंप्लीट जैसा कि हमें लूप बनानी थी, ठीक है, उसी पैटर्न के अंदर हमारी लूप आ चुकी है, ठीक है, one two three four five, one two three four five up to five times. तो इस तरह से आपको चेक करना है क्यों मैंने यहाँ पर जे लिखा और आउटपुट आ गया। तो अगेन क्या बोला था मैंने आपको, सबसे पहले ये सब नोटबुक के अंदर करना है स्टेप बाय स्टेप। अगर यहाँ पर आई की वैल्यू पुटअप करोगे तो फर्स्ट टाइम I की वैल्यू यहाँ पर क्या प्रिंट होगी वो आपको नोट डाउन करना है। सेकंड बार जब लूप घूमेगी तो आई की वैल्यू क्या बनेगी और जे अगर पुटअप करोगे तो जे की वैल्यू क्या बनेगी वो आपको नोट डाउन करते जाना है, ठीक है। दोनों लूप आपने बना ली आई के थ्रू और जे के थ्रू, फिर आप कंपेयर करो फाइनल के अंदर मैं यहाँ पर जे लिखूंगा तो आउटपुट आना चाहिए या फिर आई लिखूंगा तो आउटपुट आएगा, ठीक है, वो आपको डिसाइड करना है। तो इस तरह से आपको लूप बनानी है कंप्लीट। तो चले इस पैटर्न का आप स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, और इस पैटर्न का कोडिंग क्या है वो मैंने यहाँ पर लिखा है, इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसको भी नोट डाउन कर लो। ओके, ये दो लूप हुई सिंपल। अब चले वन स्टेप एडवांस हम करते हैं। सबसे पहली रो के अंदर है मेरे पास वन, देन आफ्टर है वन एंड टू, उसके बाद one two three, then after one two three four and at the last one two three four and five. चले अब इस तरह की मेरे पास कुछ लूप है, कुछ पैटर्न है, एक से लेकर पाँच तक, ठीक है। चलिए अब इसका कोडिंग हमें करना है तो किस तरह से करेंगे, तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर जो है वो मिटा देता हूँ। आई प्रिंट करना है या जे प्रिंट करना है वो मैंने मिटा दिया, ठीक है। जे का इनिशियलाइजेशन, कंडीशन, इंक्रीमेंट या फिर डिक्रीमेंट और उसी तरह से आई वाला सब कुछ मैं मिटा देता हूँ। सिंपल बेसिक स्ट्रक्चर बनाया, आप देख सकते हो नेस्टेड फॉर लूप का, ठीक है। इतना तो आएगा ही आएगा, चाहे कोई भी लूप हो, सिंपल नेस्टेड वाली। चलिए अब इसको फिलअप करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ऑलवेज एंड ऑलवेज क्या फिलअप करेंगे, आउटर फॉर लूप, जो कि बनती है हमेशा रो के लिए। चलिए तो सबसे पहले एज यूजुअल हमें क्या एनालिसिस करना है कि हमारी लूप के अंदर रोज कितनी है। देखिए यहाँ पर हमारी लूप के अंदर कितनी रोज है, टोटल फाइव रोज है, फाइव हॉरिजॉन्टल लाइन्स है। मतलब कि हमारी आउटर लूप कितनी बार घूमनी चाहिए, फाइव बार घूमनी चाहिए, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ पर स्टार्ट करूँगा वन से, कहाँ तक ले जाऊँगा, फाइव तक ले जाऊँगा, आई प्लस प्लस। ओके, रो हमने पांच बार घुमा ली, रो वाली लूप। अब बारी आती है इनर लूप की, यानी कि कॉलम के लिए। तो कॉलम को कहाँ से स्टार्ट करोगे और कहाँ तक ले जाओगे, ये थोड़ा सा ट्विस्टेड है देखिए, क्योंकि यहाँ पर अगर मैं आपको आस्क करूँगा, अगर मैं आपको पूछूंगा कि इस पैटर्न के अंदर आपको कितनी कॉलम्स देखने को मिलेगी, तो कई लोग कहेंगे कि सर पांच कॉलम है, तो वो सभी रॉन्ग है। देखिए किस तरह से आप रॉन्ग हो। ये जो फर्स्ट रो है ना, उसके अंदर कितनी कॉलम है, देखिए एक ही कॉलम है, यहाँ पर थोड़ी ना पांच है। पांच कॉलम तो कहाँ पर है, लास्ट रो के अंदर है।
ठीक है, ये देखिए वर्टिकल एलिमेंट आपको एनालिसिस करना है। लास्ट वाली लाइन के अंदर पाँच कॉलम है, थर्ड वाली लाइन के अंदर सिर्फ तीन ही कॉलम है, कॉलम यानी कि वर्टिकल पार्ट। फोर्थ लाइन के अंदर ओनली चार कॉलम है और फर्स्ट लाइन के अंदर ओनली वन कॉलम है। तो कॉलम हर एक लाइन के लिए अलग अलग है। ठीक है, तो आप यहाँ पर फिक्स्ड डेस्टिनेशन पास नहीं कर सकते कि आपको कहाँ तक ले जाना है। लेकिन देखिए इसका सिंपल फंडा क्या है, ये जो आपकी फर्स्ट कॉलम है ना उसको एनालिसिस कीजिए। सभी कॉलम्स की वैल्यू स्टार्ट कहाँ से हो रही है, सभी कॉलम्स की वैल्यू स्टार्ट कहाँ से हो रही है, वन से हो रही है। ठीक है, तो आपको इनिशियल वैल्यू यहाँ पर दे देनी है वन, कि ऑलवेज कॉलम कहाँ से स्टार्ट होगी, वन से स्टार्ट होगी। ओके, कहाँ तक जाएगी, देखिए फर्स्ट रो सिर्फ वन तक ही जा रही है, तो आप यहाँ पर लिखोगे वन। लेकिन सेकेंड रो एक से तो स्टार्ट हो रही है लेकिन कहाँ तक जा रही है, दो तक जा रही है, तो वहां पर आप लिखने आओगे दो। थर्ड रो एक से स्टार्ट हो रही है, कहाँ तक जा रही है, तीन तक, तो यहाँ पर आप लिखने आओगे तीन। उसी तरह फोर्थ लाइन के लिए आप लिखोगे फोर, फिफ्थ लाइन के लिए आप लिखोगे यहाँ पर फाइव। ठीक है, मतलब कि हमारी ये जो डेस्टिनेशन वैल्यू है ना वो डायनेमिक चेंज हो रही है ईच एंड एवरी रो के लिए। तो ऐसा तो मैं यहाँ पर क्या लिखूँ कि ऑटोमेटिक जिस नंबर की रो है वो आ जाए यहाँ पर। ठीक है, तो देखिए थोड़ा सा गौर से एनालिसिस कीजिए आप। सभी कॉलम्स आपकी वन से स्टार्ट हो रही है लेकिन एंड कहाँ से हो रही है, देखिए एंड कहाँ पर हो रही है, अलग अलग लाइन नंबर में से हो रही है ना। तो यहाँ पर आपको ईच एंड एवरी टाइम अलग अलग वैल्यू चाहिए होगी वन से लेकर पाँच तक। अब इसको एनालिसिस करते हैं हमें क्या मिला कि अगर हमारी रो नंबर वन है, ठीक है, वो वन से तो स्टार्ट हो रही है, यानी कि हमने यहाँ पर लिख दिया वन, लेकिन वो एंड कहाँ पर हो रही है, वन से ही हो रही है, तो हम यहाँ पर लिखेंगे वन। फॉर एग्जाम्पल अगर हम फोर्थ नंबर वाली लाइन की बात करें तो इसमें क्या हो रहा है, वन से स्टार्ट हो रही है, तो हमने यहाँ पर लिखा स्टार्टिंग वन, लेकिन एंड कहाँ से हो रही है, फोर तक। इन शॉर्ट एंडिंग पार्ट कौन सा है मालूम है, जिस भी नंबर की रो है ना उसी नंबर से वो एंड हो रही है। देखिए सपोज ये फाइव नंबर की रो है ना लास्ट वाली, तो वो एंड कहाँ से हो रही है, फाइव से हो रही है। अगर सेकंड नंबर की रो है तो वो एंड कहाँ से हो रही है, सेकंड नंबर से हो रही है। देखिए मतलब कि जिस नंबर की भी रो है वो उसी नंबर से एंड हो रही है। मतलब कि हमें एंड पार्ट कौन सा लिखना है, रो का एंडिंग पार्ट लिखना है। ठीक है, तो रो को हमने किस वेरिएबल की मदद से रिप्रेजेंट किया है, आई की मदद से। तो मैं यहाँ पर सिंपल लिख सकता हूँ आई। ठीक है, ध्यान रखिएगा column each and every column है वो हमेशा वन से ही स्टार्ट हो रही है।
ठीक है, तो हमने यहाँ पर किया j is equal to one, लेकिन ख़त्म कहाँ पर हो रही है, डायनेमिक, पहले वन से, फिर टू से, फिर थ्री से, then four and then after five. तो ये जब एंडिंग डिजिट्स है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एंड ऑफ रो, राइट। तो रो को हमने रिप्रेजेंट किया था आई से, तो रो की वैल्यू हमें यहाँ पर रिप्रेजेंट करनी थी, तो इसलिए मैंने डायरेक्ट यहाँ पर लिख दिया आई। ओके, चलिए अब जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाते हो आपको क्या मिल रहा है, इंक्रीमेंट मिल रहा है, राइट। तो आपने यहाँ पर क्या लिखना है, जे प्लस प्लस। चलिए, तो इस तरह से हमने कंप्लीट कर लिया हमारा इनर लूप वाला पार्ट। अब बारी आती है यहाँ पर प्रिंटफ में आप क्या लिखोगे, आई लिखोगे या फिर जे लिखोगे। तो हमें यहाँ पर लिखना है जे, ठीक है। किस लिए लिखना है वो मैं पहले आपको बताऊंगा। सबसे पहले आउटपुट चेक कर लेते हैं आ रहा है या नहीं। देखिए हमारा आउटपुट कंप्लीट आ चुका है, जैसा कि हमारी पैटर्न थी ठीक उसी तरह हमारा आउटपुट भी आ रहा है, ठीक है। चलिए, क्यों मैंने वहाँ पर जे लिखा, तो जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, अगर आप यहाँ पर आई लिखते हो या फिर जे लिखते हो तो स्टेप बाय स्टेप आपका आउटपुट क्या आएगा वो सबसे पहले आपको अपनी नोटबुक के अंदर नोट डाउन करते जाना है। यहाँ पर आई को पुटअप कीजिए, देन आफ्टर जे को पुटअप कीजिए, नोट डाउन के अंदर, सॉरी नोटबुक के अंदर आप नोट डाउन करते जाइए। जो भी आपका फाइनल वर्जन बनेगा लूप का, ठीक है, वो किससे बना, यहाँ पर आई पुटअप किया था तो बना या फिर जे पुटअप किया था तो बना, जिससे बन रहा है वो आप यहाँ पर अप्लाई कर दो प्रोग्राम के अंदर, ठीक है। चलो अब स्टेप बाय स्टेप एक बार और मैं आपको ये लूप समझा रहा हूँ क्यों मैंने यहाँ पर आई लिखा, ठीक है, आप ऑटोमेटिक समझ जाओगे। देखिए सबसे पहले इस आउटर लूप की बात करेंगे। स्टार्ट किया वन से, कंडीशन के अंदर पुटअप किया तो हमारी कंडीशन क्या बन गई, वन लेस और इक्वल टू फाइव, इस तरह की हमारी कंडीशन बन गई, राइट। तो ये कंडीशन अब क्या हो रही है, ट्रू हो रही है। तो ऑब्वियसली जैसे ही कंडीशन ट्रू होगी आप जाओगे फॉर लूप के अंदर। जैसे ही इस फॉर लूप के अंदर आए आपको दूसरी फॉर लूप देखने को मिली। यहाँ पर जे का इनिशियलाइजेशन हुआ वन से, कंडीशन चेक करो, देखिए अब कंडीशन क्या बन रही है हमारी, जे लेस और इक्वल टू आई है ना, तो जे की वैल्यू कितनी है, अभी अभी हमने वन असाइन की, तो यहाँ पर जे की वैल्यू आ जाएगी वन। अब आई की वैल्यू, आई की लेटेस्ट वैल्यू कितनी है, देखिए वन है, ठीक है, तो यहाँ पर आ जाएगा वन। तो अब देखिए कंडीशन क्या हो रही है, ट्रू हो रही है, हाँ ऑब्वियसली ट्रू हो रही है। तो अब आप जाओगे फॉर लूप के अंदर, फॉर लूप के अंदर आपको मिल रहा है प्रिंट एफ करो जे की वैल्यू, ठीक है, तो प्रिंट एफ करेंगे हम जे की वैल्यू, जे की इनिशियल वैल्यू कितनी है, वन है, तो आपने यहाँ पर लिख दिया वन। ओके, फॉर लूप का एंडिंग पार्ट आया, जैसे ही एंडिंग पार्ट आया हम सभी को मालूम है यहाँ पर प्रोग्राम जंप कहाँ पर करेगा, हमारे इंक्रीमेंट पार्ट की ओर जंप करेगा। तो अब जे की वैल्यू इंक्रीमेंट हो चुकी है, कितनी हो चुकी, टू। तो अगेन वो कंडीशन चेक करेगा कि क्या टू लेस और इक्वल टू वन है या नहीं। तो ऑब्वियसली अब ये कंडीशन आपकी हो रही है फॉल्स। जैसे ये कंडीशन फॉल्स होगी आपकी ये फॉर लूप टर्मिनेट हो जाएगी और आप फॉर लूप से बाहर आ जाओगे और आपको मिलेगा स्लैश एन, यानी कि आप यहाँ पर न्यू लाइन के अंदर आ जाओगे, ठीक है। चलिए इसको भी मैं कमेंट के अंदर लिख देता हूँ। यहाँ पर आपकी कर्सर नीचे उतर कर आ जाएगी, जैसे ही स्लैश एन मिलेगा वैसे।
अब बारी आती है एंडिंग कर्ली ब्रैकेट की। जैसे ही एंडिंग कर्ली ब्रैकेट मिला, वो आई को करेगा प्लस प्लस यानी कि इंक्रीमेंट। तो आई की इनिशियल वैल्यू थी वन, लेकिन अब कितनी हो चुकी है? टू। तो अब यह कंडीशन चेक हो गई, क्या two less और इक्वल टू फाइव सही है? हाँ, ये कंडीशन फिलहाल ट्रू हो रही है। तो अब आप जाओगे अगेन फॉर लूप के अंदर। जैसे ही इस वाली फॉर लूप के अंदर आए, आपको अगेन एक नई फॉर लूप मिली। तो फिर से देखिए जे की वैल्यू नहीं आ गई, कितनी? वन हो गई है। कंडीशन चेक हो गई, जे की वैल्यू कितनी आ गई है यहाँ से वन, तो मैंने यहाँ पर पुटअप किया वन। ओके, अब यहाँ पर है आई, तो आई की लेटेस्ट वैल्यू कितनी है देखिए टू है, ठीक है। अभी अभी आई हमने इंक्रीमेंट किया टू, तो अब यहाँ पर आप पुटअप करोगे टू, तो ये वाल, ये वाली जो आपकी बीच वाली कंडीशन है ना, वो अब आपकी ये बन चुकी है वन लेस और इक्वल टू टू। तो देखिए ये कंडीशन आपकी क्या है, ट्रू है या फॉल्स है? ऑब्वियसली ट्रू है। तो जैसे ही कंडीशन ट्रू होती है, फॉर लूप के अंदर जाओगे, आपको प्रिंट एफ मिलेगा जे की वैल्यू। तो जे की करंट वैल्यू क्या है? वन है, तो आपका प्रिंट हो गया वन, ठीक है। चलिए एंडिंग के लिए ब्रैकेट आया, अगेन आप आए जे प्लस प्लस के अंदर। जे प्लस प्लस यानी कि जे की वैल्यू इंक्रीमेंट हो गई, पहले थी वन तो अब क्या हो गई, टू हो गई, ठीक है। तो ये कंडीशन आपकी बीच वाली बनेगी नहीं, two less और इक्वल टू टू, कंडीशन हो गई है ट्रू। आप फिर से जाओगे फॉर लूप के अंदर, प्रिंट हो गया जे की वैल्यू। तो अगेन जे की नई वैल्यू कितनी थी, टू, तो वो यहाँ पर प्रिंट हो जाएगी टू, ठीक है। चलिए एंडिंग के लिए ब्रैकेट आया, जे प्लस प्लस, तो अब जे की नई वैल्यू आ गई प्लस प्लस होकर थ्री, ठीक है। अब ये कंडीशन देखिए क्या होगी, अब ये कंडीशन फॉल्स हो चुकी है। जैसे ही कंडीशन फॉल्स हो गई है, हम सभी को मालूम है फॉर लूप के बाहर निकलोगे आप, प्रिंट एफ आएगा स्लैश एन, स्लैश एन यानी कि अब आप यहाँ से नीचे उतर जाओगे, आपकी कर्सर जो है वो नीचे वाली लाइन के अंदर आ जाएगी यहाँ पर, ठीक है। चलिए स्लैश एन आ गया, अब हमारी एंडिंग कर्ली ब्रैकेट आ गया है। यहाँ से आप ऊपर जाओगे आई प्लस प्लस, तो अब आई की नई वैल्यू आ गई तीन, पहले थी दो, तो अब एक से इंक्रीमेंट हो गई, नई वैल्यू आ गई तीन। ये कंडीशन यहाँ पर चेक होगी। देखिए ये कंडीशन फिर से क्या हो रही है, ट्रू हो रही है। तो अगेन आप जाओगे फॉर लूप के अंदर, यहाँ पर अगेन आपको दूसरी फॉर लूप देखने को मिली। जे की इनिशियल वैल्यू रीसेट कर दिया आपने फिर से वन, ठीक है। तो यहाँ पर जे की वैल्यू थी क्या आ गई, वन आ गई। Okay, J less और इक्वल टू आई, तो जे की वैल्यू तो वन आ गई, बट I की वैल्यू कितनी है लेटेस्ट देखिए ऊपर तीन है, तो अब यहाँ पर आपने लिख दिया तीन, ठीक है। तो अब आपकी कंडीशन क्या बनी, वन लेस और इक्वल टू तीन, राइट। कंडीशन हो गई ट्रू। फिर से जाओगे फॉर लूप के अंदर, प्रिंट होगी जे की वैल्यू, बट जे की लेटेस्ट वैल्यू कितनी है, वन है, तो आपको यहाँ पर प्रिंट होने को मिलेगा वन। ओके, एंडिंग के लिए ब्रैकेट आया, फिर से आया जे प्लस प्लस, जे की वैल्यू अब एक से बढ़ जाएगी, पहले थी वन तो अब कितनी आएगी टू। अब ये कंडीशन यहाँ से चेक हो गई, क्या ये कंडीशन ट्रू है? हाँ ऑब्वियसली ट्रू है। तो अब फॉर लूप के अंदर जाओगे, प्रिंट होगी जे की वैल्यू, ठीक है, जे की लेटेस्ट वैल्यू कितनी है, टू, तो आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा two. Okay, ending curly bracket again आया, फिर से ऊपर गए आप जे प्लस प्लस, अब जे की लेटेस्ट वैल्यू एक से और बढ़ चुकी है, तीन हो गई, तो फिर से ये कंडीशन क्या हो गई, ट्रू हो गई है, राइट। तो कंडीशन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी ट्रू। जैसे ही ट्रू होगी आप जाओगे फॉर लूप के अंदर, जे की वैल्यू प्रिंट होगी कितनी, तीन। ठीक है, चलिए फिर से आया करली ब्रैकेट, अगेन आपको मिला जे प्लस प्लस, यानी कि अब जे की वैल्यू हो गई चार। तो अब ये कंडीशन देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, फॉल्स हो रहा है। ठीक है, तो जैसे कंडीशन फॉल्स हो रही है हम सभी को मालूम है फॉर लूप टर्मिनेट हो जाएगी और आप यहाँ पर बाहर आ जाओगे, स्लैश एन देखने को मिलेगा। तो इस तरह से एक बार और ये सब फॉर लूप घूमेगी। ठीक है, तो ऐसा करते करते आपको इस तरह का आउटपुट देखने को मिलता है। ठीक है, तो ये बहुत ही नेसेसरी है कि फर्स्ट टाइम जब कभी भी आप लूप बनाते हो तो ध्यान से स्टेप बाय स्टेप आपको सबसे पहले नोटबुक के अंदर प्रैक्टिस करनी है, ये सब आउटपुट लिखने के लिए स्टेप बाय स्टेप। वो आपका नोटबुक के अंदर क्लियर हो जाता है, सभी आउटपुट परफेक्ट आ जाता है। देन आफ्टर आप पीसी के अंदर ट्राई करो, ठीक है, उसके बाद आप एडिटर के अंदर ट्राई करो। डायरेक्टली आपको कभी भी आपका एडिटर ओपन नहीं करना है जब भी आप नेस्टेड फॉर लूप बनाते हो तब। ठीक है, ये बहुत ही स्लो प्रोसेस है, आप बोर भी हो जाओगे, लेकिन इसको करते रहना है। ठीक है, इसको छोड़ नहीं देना है, बहुत ही क्रिटिकल पार्ट है। जब कभी भी आप सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट के लिए इंटरव्यू देने जाओगे तो सबसे पहले जो तीन क्वेश्चन होते हैं ना, फर्स्ट थ्री क्वेश्चन, उसके अंदर ऑलमोस्ट एक क्वेश्चन तो लूप का ही आता है, नेस्टेड फॉर लूप का। आपको कोई भी एक रैंडमली लूप बनाकर दे देते हैं, बोलते हैं इसका कोड करके दिखाओ। ठीक है, तो इन केस ये सब जो सिनारियो है, ये सब जो हम पढ़ रहे हैं फिलहाल, वो आपका लॉजिक क्लियर करने के लिए पढ़ रहे हैं। ठीक है, आपका लॉजिक बिल्डिंग सबसे पहले पावरफुल करना होगा नेस्टेड फॉर लूप के जरिए। ओके, तो ये बहुत ही ज़रूरी पार्ट है, तो इसको आपको खास स्किप नहीं करना है, चाहे जितनी देर लगे उतनी देर, कितनी भी बार आपको रिपीट करना पड़े, दो बार, तीन बार, पाँच बार, दस बार, आपकी लूप बनी नहीं रही है फिर भी आपको छोड़ना नहीं है, गिव अप नहीं करना है, आपको कंटिन्यू ट्राई करते रहना है। ओके, स्टेप बाय स्टेप करो नोटबुक के अंदर, लूप क्या चल रही है, क्या हो रहा है, ईच एंड एवरी स्टेप आप नोट डाउन करते जाओ, तो ऑब्वियसली आपका आउटपुट आएगा ही आएगा। ओके, चलिए ये थी हमारी ये फाइव लाइन्स वाली लूप। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लो कि आपको कौन सी लूप बनानी थी और उसका आउटपुट क्या आया। ठीक है, उसका ये कोड है, वो भी आप स्क्रीनशॉट ले लो। डन। तो ये थी हमारी तीसरी लूप। चलिए अब मैं रिवर्स लूप घुमाता हूँ, मैं आपको एक नई पैटर्न दे रहा हूँ, इसको भी आप नोट डाउन कर सकते हो। Five four three two, five four three two and one. ठीक है, रिवर्स ऑर्डर के अंदर है, ध्यान दीजिएगा। चलिए तो सेम सबसे पहले आप वीडियो को पॉज कर सकते हो, लेक्चर को पॉज कर सकते हो, अपने आप से स्ट्रक्चर बनाने की ट्राई करो। अगर नहीं बन रहा है तो फिर आप इस वीडियो को आगे कंटिन्यू करो, मैं सॉल्यूशन दे रहा हूँ। ओके, चलिए सबसे पहले सभी पार्ट हम मिटा देते हैं। ठीक है, आउटर लूप वाला पार्ट, देन आफ्टर उसी तरह से इनर लूप वाला पार्ट। ओके, एकदम बेसिक स्ट्रक्चर हमने लिख दिया। अब हमें ट्राई करनी है सबसे पहले किसको फिलअप करना है, आउटर लूप को, यानी कि रो को। तो एनालिसिस कीजिए कितनी रो है आपके पास, पाँच रो है ना, ठीक है। तो सेम हम वही वही हमारा पुराना लॉजिक लगाएँगे। एक से स्टार्ट करना है, कहाँ तक जाना है, पाँच तक जाना है, आई प्लस प्लस। ओके, अब जे की बात करते हैं, यानी कि कॉलम की, ठीक है। इनर लूप है तो ऑब्वियसली कॉलम की बात करेंगे। अब देखिए कॉलम आपके पास कितनी है, फर्स्ट लाइन के अंदर एक ही है, सेकेंड लाइन के अंदर दो, थर्ड लाइन के अंदर तीन, फोर्थ लाइन के अंदर फोर और फिफ्थ लाइन के अंदर पाँच, यानी कि सभी के अंदर अलग अलग है, ठीक है। तो वही हम सेम हमारा कस्टम लॉजिक लगाएँगे। चले कॉलम को स्टार्ट कहाँ से करेंगे, सभी आप देखिए कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, पाँच से स्टार्ट हो रहा है, राइट। तो यहाँ पर आपको पुटअप करना है पाँच, इनिशियलाइजेशन कर रहे हो पाँच। ओके, कहाँ तक जा रहे हो आप, प्रीवियस जो हमने लूप देखी ना उससे एग्जैक्ट रिवर्स सिनारियो यहाँ पर है। वहां पर फर्स्ट रो के अंदर आप एक तक जा रहे थे, लास्ट रो के अंदर आप फाइव तक जा रहे थे, लेकिन लास्ट रो के अंदर आप देखिए अब कितने तक जा रहे हो, रिवर्स ऑर्डर के अंदर एक तक जा रहे हो, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, थोड़ा सा हमारा स्ट्रक्चर चेंज करना होगा आउटर लूप के लिए। हमारी रो कितनी है, ध्यान रखिएगा कंफ्यूज मत होइएगा, हमारी रो हमारे पास कितनी है फिलहाल पाँच है। तो इन शॉर्ट आपकी आउटर लूप आपको कितनी बार घुमानी थी, पांच बार घुमानी थी, राइट। तो ऐसा जरूरी थोड़ी ना है आप इंक्रीमेंट ऑर्डर के अंदर ही घुमाओ पांच बार, आप यहाँ पर रिवर्स ऑर्डर के अंदर भी घुमा सकते हो ना। फाइव यहाँ पर greater than equal to one, ठीक है, और यहाँ पर आप क्या लिख सकते हो, माइनस माइनस लिख सकते हो। फिर भी ये आउटर लूप आपकी कितनी बार घूमी, पांच बार ही तो घूमी, ठीक है। तो इस तरह से भी आप रिवर्स ऑर्डर के अंदर घुमा सकते हो। चलिए फिर से आ जाते हैं हम अपने कॉलम वाली लूप के अंदर। स्टार्टिंग कहाँ से किया था हमने, फाइव से स्टार्ट किया था, राइट। तो हमने यहाँ पर क्या लिख दिया, J is equal to five लिख दिया। ओके, अब कहाँ तक जा रहे हो आप, देखिए एंड पार्ट तक जा रहे हो ना, जो भी आपके रो का नंबर है उससे एग्जैक्ट रिवर्स पार्ट के अंदर आप जा रहे हो, वहां तक आप जा रहे हो। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, greater than equal to I, same to same previous scenario ही है, जो कि हमने प्रीवियस पार्ट देखा था लूप का, वही लूप है बट एग्जैक्ट रिवर्स होकर आ रही है। तो हमें पूरा कोडिंग रिवर्स ऑर्डर के अंदर करना है, ठीक है। डजेंट मैटर, मैं आपको फिर भी one by one step by step क्या हो रहा है वो यहाँ पर समझाने वाला हूँ। ओके, यहाँ पर आप देख सकते हो ऊपर से लेकर नीचे तक आपकी लूप क्या हो रही है, डिक्रीमेंट हो रही है, राइट। फाइव से लेकर आप वन तक जा रहे हो, तो ऑब्वियसली हमें यहाँ पर क्या पुटअप करना है, माइनस माइनस। ओके, फिर हमने यहाँ पर एज यूजुअल क्या पुटअप करना है, जे, ठीक है, कॉलम की वैल्यू। ओके, चलिए इस हमारी लूप को सबसे पहले हम करेंगे सेव। हमारी फॉर लूप कंप्लीट हो चुकी है।
प्रोग्राम को करेंगे कंपाइल एंड रन। अब आप देख सकते हो आपका आउटपुट आ चुका है कंप्लीट। देखिए जो भी हमारी लूप हम प्रिंट कराना चाहते थे वो सेम हमारा आउटपुट भी आ चुका है, ठीक है, कुछ इस तरह से। तो आपका कोडिंग तो सक्सेसफुल आ गया, लेकिन फर्स्ट टाइम जब आप अपने हिसाब से ट्राई करोगे नोटबुक के अंदर, तब आपको कई सारी गलतियां मिलेगी, कई सारे नई नई चीज़ देखने को मिलेगी कि हाँ मुझे यहाँ पर आई नहीं बल्कि इस सिनारियो के लिए पर्टिकुलर जे ही डालना है, कोई इस तरह का सिनारियो है तो मुझे यहाँ पर पर्टिकुलर आई ही पुटअप करना है, वो आप अपने आप से सीख जाओगे, ठीक है। आपको जस्ट प्रैक्टिस करती रहनी है। चलिए ये था हमारा आउटपुट। सबसे पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप, ये थी हमारी लूप, इसका स्क्रीनशॉट ले लो कि इस टाइप की लूप बनाने के लिए हमें किस टाइप का कोडिंग करना होगा, तो इस टाइप का नेस्टेड फॉर लूप वाला कोडिंग करना होगा, ठीक है। चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, अब चलिए समझते हैं वन बाय वन हो क्या रहा है। सबसे पहले तो ये आपकी आउटर फॉर लूप आएगी। ओके, आई की इनिशियल वैल्यू आपने क्या रख दी, फाइव रख दी, ठीक है। कंडीशन क्या बनी आपकी, I greater than equal to one, ठीक है, इस तरह की आपकी कंडीशन है। तो आई की इनिशियल वैल्यू आपने क्या रखी है, फाइव रखी है ना, तो यहाँ पर आई की पहली बार वैल्यू क्या आएगी, फाइव आएगी। अब देखिए कंडीशन क्या हो रही है, ट्रू हो रही है, five greater than equal to one, हाँ कंडीशन आपकी है ट्रू। जैसे ही कंडीशन ट्रू होगी आप जाओगे फॉर लूप के अंदर। जैसे ही इस मेन फॉर लूप के अंदर आए आपको मिली एक और इनर लूप। यहाँ पर आपने बात करी है जे के लिए, जे की इनिशियल वैल्यू आपके पुटअप कर दी फाइव, ठीक है। आपकी कंडीशन क्या है, J greater than equal to I. तो अब जे की वैल्यू क्या आ गई, यहाँ से फाइव आ गई, तो जे की इनिशियल वैल्यू है फाइव। अब ग्रेटर देन इक्वल टू आपको पुटअप करना है आई की वैल्यू। आई की लेटेस्ट वैल्यू क्या थी, देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर फाइव थी ना, तो आई की वैल्यू भी यहाँ पर क्या आएगी, फाइव आएगी, ठीक है। तो आप अब अंदाज़ा लगा सकते हो फाइव से लेकर फाइव तक आपको घूमना है, यानी कि ऑब्वियसली ये लूप आपकी कितनी बार घूमेगी, एक ही बार घूमेगी ना, फाइव से स्टार्ट होगी और फाइव तक ही तो जाना है, राइट। तो अब आपका आउटपुट क्या आएगा, जे आपने प्रिंट कराया है तो जे की वैल्यू कितनी है, फाइव है, तो ऑब्वियसली फर्स्ट टाइम आपका आउटपुट आएगा फाइव, ठीक है। तो अब देखिए दूसरी बार जब लूप घूमेगी हमारी तो आपका आउटपुट क्या आएगा, देखिए कर्ली ब्रैकेट एंड हुआ है, जे माइनस माइनस, यानी कि जे की वैल्यू क्या हुई, डिक्रीज हो गई, यानी कि पहले थी फाइव तो अब क्या होगी, फोर हो गई। तो अब ये कंडीशन है वो क्या बनी हमारी, four greater than equal to five. तो अब ये कंडीशन आपकी क्या हो गई, फॉल्स। तो जैसे आपकी कंडीशन फॉल्स होती है आपकी फॉर लूप टर्मिनेट हो जाती है और आप डायरेक्ट निकल जाते हो बाहर। बाहर आपको देखने को मिला स्लैश एन, तो ऑब्वियसली आपकी कर्सर यहाँ पर ब्लिंक हो रही थी वो अब नीचे की लाइन में आ चुकी है। चलिए मेन आपकी फॉर लूप एंड हो रही है तो उसका आई डिक्रीमेंट होगा, पहले था फाइव तो अब कितना होगा, फोर होगा, ठीक है, डिक्रीमेंट हुआ इसलिए। तो अब आपकी ये वाली कंडीशन क्या बनी, four greater than equal to one, तो ये कंडीशन हो रही है ट्रू। जैसे ट्रू हुई आप फॉर लूप के अंदर जाओगे, जैसे ही अंदर आए आपको नई फॉर लूप देखने को मिली, यहाँ पर जे की इनिशियल वैल्यू है फाइव। ओके, कंडीशन क्या बनी, J greater than equal to I.
लेकिन अभी अभी जे की नई वैल्यू क्या आ गई, फाइव आ गई, तो यहाँ पर आप फिर से पुटअप करोगे फाइव, ठीक है। आई की वैल्यू क्या है, लेटेस्ट फोर, तो अब यहाँ पर आपने पुटअप किया फोर, ठीक है। तो ऑब्वियसली आप इसको देखकर अंदाजा लगा सकते हो फाइव से लेकर फोर डिक्रीमेंट ऑर्डर के अंदर हमारी लूप घूमने वाली है, यानी कि दो बार घूमेगी, एक बार फाइव के लिए, एक बार फोर के लिए, ठीक है। तो नई लाइन के अंदर अब आपको आउटपुट क्या देखने को मिलेगा, फाइव एंड फोर। इस तरह से आपकी कंप्लीट फॉर लूप घूमती रहेगी, ठीक है। कहाँ तक घूमेगी, फाइव से लेकर वन आपकी कंप्लीट पैटर्न नहीं बन जाती तब तक, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप इस तरह घुमाते जाओ, नोटबुक के अंदर इस तरह साइड में नोट डाउन करते जाओ, आपका आउटपुट भी आपको नोट डाउन करना है खास, ठीक है, इसको भूलना नहीं है। तो इस तरह से आपको प्रोसेस करनी है। पहले तो नोटबुक के अंदर प्रैक्टिस करनी है, फुल प्रैक्टिस करनी है, daily to daily three to four hours इसके अंदर आपको देने पड़ेंगे, तब जाकर आप नेस्टेड फॉर लूप मास्टर कर सकोगे। ओके, चलिए ये थी हमारी ये वाली पैटर्न। तो इस तरह से हमने सीखा आज के सेशन में सिंपल नेस्टेड लूप। हाँ, जैसा मैंने आपको चार फॉर लूप आज कराई है, ठीक है, ऐसा नेसेसरी नहीं है कि वर्ल्ड के अंदर सिर्फ यही चार लूप है। वर्ल्ड के अंदर आप सर्च करो इंटरनेट के अंदर, कई सारी नेस्टेड फॉर लूप आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। इस तरह का स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा। तो सिर्फ मैंने चार लूप कराई है इतना ही सीमित नहीं है, इतना ही लिमिटेशन नहीं है, कई सारी लूप है। वो आप अपने हिसाब से सर्च करो इंटरनेट के अंदर नेस्टेड फॉर लूप, इतना सर्च करोगे तो आपको कई सारी इस तरह की डिजाइन पैटर्न्स देखने को मिलेगी, उसको सोल्व करने की ट्राई करो आप, ठीक है। फिलहाल अगेन मैं आपको रिपीट करूंगा, आज के लेक्चर में हमने सिर्फ सिंपल नेस्टेड लूप ही देखा है, ठीक है। सिंपल नेस्टेड लूप यानी कि एक आउटर लूप एक इनर लूप, अगेन एक आउटर लूप एक इनर लूप, इस तरह से बना हुआ स्ट्रक्चर, इसको बोलते हैं सिंपल नेस्टेड लूप, ठीक है। इस तरह से बनाने की ट्राई करो। नेक्स्ट सेशन के अंदर हम थोड़ा सा एडवांस जाएंगे आगे with spacing nested loop and custom nested loop की तरफ, ठीक है। तब तक आपको कीप प्रैक्टिस करती रहनी है सिंपल नेस्टेड लूप की, ओके।